अगर हम इन दो टेलीविजन स्क्रीन्स को कंपेयर करें तो ये काफी क्लियर है कि LG OLED TV के कलर्स दूसरे वाले की तुलना में ज्यादा वाइब्रेंट हैं और इमेज रिप्रोडक्शन क्वालिटी काफी बेहतर है। ये फर्क डिस्प्ले टेक्नोलॉजी की वजह से है। LG TV सबसे ज्यादा एडवांस्ड डिस्प्ले टेक्नोलॉजी OLED पर आधारित है, जबकि बाकी TVs IPS LCD technology use करते हैं। चलिए OLED टेक्नोलॉजी के बारे में डिटेल में जानते हैं। इंटरेस्टिंग बात यह है कि इन दोनों ही टेक्नोलॉजीज में fundamental image reproduction mechanism same होता है। OLED की डिटेल जानने से पहले चलिए इस फंडामेंटल को समझते हैं। सबसे छोटा डिस्प्ले यूनिट एक एलिमेंट होता है जिसे पिक्सल कहा जाता है। इसका एवरेज साइज 0.3 बाय 0.3 मिलीमीटर्स होता है। आप देख सकते हैं कि एक पिक्सल के अंदर तीन अलग कलर फिल्टर्स हैं। सबसे खास बात यह है कि हम अलग-अलग इंटेंसिटी पर इन फिल्टर्स को इल्यूमिनेट करके कोई भी कलर अचीव कर सकते हैं। यहां पर कुछ एग्जाम्पल दिखाए गए हैं। अब आपको डाउट हो रहा होगा कि ये फिल्टर्स तो अलग-अलग पीस हैं, लेकिन ये तीन अलग कलर्स मिक्स होकर एक नया कलर कैसे प्रोड्यूस करते हैं। चलिए एक सिंपल एग्जाम्पल के साथ इस फिनोमिनन को समझते हैं। एक पिक्सल में हम देख सकते हैं कि कलर्स अलग-अलग हैं। चलिए धीमे-धीमे पिक्सल के साइज को कम करते हैं। क्या आपने कोई डिफरेंस नोटिस किया? एक सर्टेन पिक्सल साइज के बाद हम इंडिविजुअल कलर्स में फर्क नहीं बता सकते। हमें सभी का कंबाइंड कलर दिखेगा। ये ह्यूमन आई के लिमिटेड विजुअल रेजोल्यूशन की वजह से होता है। ये सब पिक्सल्स के बीच का फर्क नहीं पहचान सकती। अब चलिए इन पिक्सल्स को डिजिटल में कन्वर्ट करते हैं ताकि हर पिक्सल की खुद की पोजीशन और कलर डेटा हो। इमेज की फ्यूचर रिप्रोडक्शन के लिए इस डेटा को डिजिटल फॉर्म में स्टोर किया जाता है। अब देखते हैं कि प्रैक्टिकली इमेज रिप्रोडक्शन कैसे किया जाता है। एक यूनिफॉर्म व्हाइट बैकलाइट सोर्स लीजिए, एक कलर फिल्टर रखिए जिसके सामने कई सारे छोटे रेड, ब्लू, ग्रीन कलर्स हों और फिर इसके सामने एक ग्लास स्क्रीन रखिए। जैसे ही हम बैकलाइट को ऑन करेंगे, सारे फिल्टर्स एक ही इंटेंसिटी के साथ ग्लो होंगे और आउटपुट में हमें केवल व्हाइट कलर मिलेगा। बाकी कलर्स के लिए सब पिक्सल्स के ब्राइटनेस लेवल्स अलग-अलग होने चाहिए। इसके लिए हम एक एलसीडी शीट और एक छोटा सर्किट यूज करेंगे। एलसीडी क्रिस्टल के पोलराइजेशन को एडजस्ट किया जा सकता है और हमें आसानी से सब पिक्सल्स में ब्राइटनेस के अलग-अलग लेवल्स मिल जाएंगे।
अब जिन डिजिटल सिग्नल्स को हमने स्टोर किया था, अब उन्हें इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करने का समय है। इन इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स को सर्किट में फीड किया जाता है। जब सिग्नल रिसीव होता है तो एलसीडी में मौजूद क्रिस्टल रोटेट होता है और लाइट को पोलराइज करता है। इस तरह से हमने अपनी ओरिजिनल इमेज सक्सेसफुली प्रोड्यूस कर ली है। इस डिस्प्ले टेक्नोलॉजी के कई सारे डिसएडवांटेजेस हैं। इसका कलर प्रोडक्शन भी बहुत एक्यूरेट नहीं होता है। एग्जाम्पल के लिए अगर इस टेक्नोलॉजी को यूज करके परफेक्ट ब्लैक कलर प्रोड्यूस करने की कोशिश करेंगे तो हमें कुछ ऐसा मिलेगा। ये बैकग्राउंड में लगातार ऑन रही बैकलाइट की वजह से होता है। उन डिस्प्ले इमेजेस में एनर्जी बहुत ज्यादा कंज्यूम होती है क्योंकि सभी पिक्सल्स का लाइट सोर्स कॉमन है। अगर हम हर पिक्सल को अपना खुद का लाइट सोर्स दें और उसे कंट्रोल करें तो क्या होगा? एक शानदार आइडिया है। एक कॉमन लाइट सोर्स को यूज करने के बजाय हम हर पिक्सल के लिए बहुत ही सूक्ष्म और कई सारे लाइट सोर्स को यूज करेंगे। इस मेथड के साथ एलसीडी शीट को भी हटाया जा सकता है। लेकिन इशू ये है कि माइक्रोमीटर की रेंज में इतनी माइन्यूट एलईडीज को फैब्रिकेट कर पाना प्रैक्टिकल नहीं है। सरफेस इरेगुलरिटी और रूम टेम्परेचर पर सॉलिड होने की वजह से इन्हें माइक्रोमीटर की रेंज जितना छोटा नहीं किया जा सकता है। यहां काम आती है ऑर्गेनिक LED. इन्हें 6.3 माइक्रोमीटर जितना छोटा करके फैब्रिकेट किया जा सकता है। अब चलिए देखते हैं कि OLED काम कैसे करती है। कोई भी LED टेक्नोलॉजी सेमीकंडक्टर मटेरियल्स में इलेक्ट्रॉन होल पेयर के रिकॉम्बिनेशन के आधार पर काम करती है। ध्यान दीजिए कि विजिबल रेंज में लाइट केवल वही मटेरियल्स एमिट कर सकते हैं जिनके एटम्स में सूटेबल बैंड गैप हो। ऑर्गेनिक सेमीकंडक्टर्स में एटम्स के बजाय मॉलिक्यूल्स के एनर्जी लेवल को कंसिडर किया जाता है। स्टेबल स्टेट वाले इलेक्ट्रॉन्स होमो लेवल पर होते हैं, जबकि एक्साइटेशन स्टेट वाले लूमो लेवल पर होते हैं। चलिए एनोड और कैथोड को यूज करके इस ऑर्गेनिक सेमीकंडक्टर को एक्सटर्नल पावर सप्लाई के साथ कनेक्ट करते हैं। इसकी वजह से एक पावर सप्लाई के जरिए इलेक्ट्रॉन्स होमो से लूमो में मूव करते हैं और होल्स बनाते हैं। जैसे ही इलेक्ट्रॉन्स लूमो लेयर में एंटर होते हैं, ये होल्स के साथ कंबाइन हो जाते हैं और नेचुरल टेंडेंसी की वजह से लाइट एमिट करते हैं। लेकिन ये प्रोसेस सिंपल नहीं है। चलिए पहले एनोड साइड को देखते हैं। जब हम बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल को एनोड के साथ कनेक्ट करते हैं तो ये ऑर्गेनिक लेयर से इलेक्ट्रॉन्स को एक्सट्रैक्ट करने की कोशिश करता है, लेकिन ऑर्गेनिक लेयर के होमो लेवल और एनोड के बीच में एनर्जी का डिफरेंस होता है, जो कि इलेक्ट्रॉन्स के लिए एक बैरियर का काम करता है।
कैथोड साइड पर भी यही होता है। तो कैथोड आसानी से इलेक्ट्रॉन इंजेक्ट नहीं कर पाएगा और ज्यादा एनर्जी कंज्यूम करेगा। इलेक्ट्रोड्स और ऑर्गेनिक सेमीकंडक्टर के बीच दो अलग लेयर्स को ऐड करके इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाता है। इन दो इंटरमीडिएट एनर्जी लेयर्स को ऐड करने के बाद ये बैरियर कम हो जाता है और ऑर्गेनिक लेयर से इलेक्ट्रॉन्स को आसानी से इंजेक्ट या एक्सट्रैक्ट किया जा सकता है। लेकिन यहाँ पर मॉलिक्यूल्स के बीच हॉप करने की वजह से चार्जेस की मोबिलिटी बहुत कम होती है। इस वजह से हमें एनर्जी बैरियर और पावर कंजम्पशन को और कम करने के लिए थोड़ी और इंटरमीडिएट लेयर्स लगानी पड़ती हैं। हर सब पिक्सल को इंडिपेंडेंटली कंट्रोल करने के लिए चलिए एक फिल्टर के पीछे तीन ऑर्गेनिक LED लगाते हैं। एक्सटर्नल पावर सप्लाई को चेंज करके हम इलेक्ट्रॉन फ्लो या रिकॉम्बिनेशन रेट को कंट्रोल कर सकते हैं और कोई भी इमेज रिप्रोड्यूस कर सकते हैं। ये काफी क्लियर है कि इस टेक्नोलॉजी को यूज करके ब्लैक कलर को भी परफेक्टली रिप्रोड्यूस किया जा सकता है। वर्तमान OLEDs केवल व्हाइट लाइट प्रोड्यूस करती हैं। OLED टेक्नोलॉजी का एक कूल और प्रॉमिसिंग फीचर ये है कि हम इसकी मदद से कलर फिल्टर्स के यूज को भी अवॉइड कर सकते हैं। अगर हमें सोर्स से ही RGB colour light emission directly मिल जाए तो ये भी एक पॉसिबिलिटी हो सकती है। फिलहाल कई सारी मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज एमिशन लेयर्स में कई डोपिंग मटेरियल्स ऐड करके आरजीबी कलर एमिट करने वाली LED डिवाइसेस को डेवलप करने का काम कर रही हैं। डोपिंग मटेरियल ऐड करने की वजह से एमिसिव लेयर का बैंड गैप चेंज हो जाता है, जिसकी वजह से लाइट एमिशन का कलर भी बदल जाता है। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। आपसे फिर मिलते हैं।